student good morning to all our today's topic is gymnosperm gymnosperm देखो बेटा क्या होता है नाम से ही पता चल रहा है gymno का means होता है naked and sperm का मतलब seed तो ऐसे plant जिसके अंदर जो seeds होते हैं वो naked होते हैं जिनके उपर कोई covering नहीं होती है उसको gymnosperm कहते हैं in which the ovules are not enclosed by any ovary wall and remain exposed इसके अंदर जो ovules होते हैं वो किसी ovary wall के साथ touch नहीं करते और exposed नहीं होते and both before and after fertilization मतलब वो हमेशा naked रहते हैं LAB और fertilization के बाद भी the seeds that develop post fertilization are not covered और naked यह naked होते हैं मतलब इसके नाम से ही समझाता है ऐसे seeds जो naked होते हैं gymnosperm include medium size tree gymnosperm के अंदर हम medium size के tree देखते हैं और tall tree भी देखते हैं और shrub भी देखते हैं मतलब हर size के tree gymnosperm के अंदर आते हैं one of the gymnosperm the giant redwood tree square is one of the tallest tree species इसकी जो सबसे लंबी species है मतलब जो सबसे लंबा ट्री है sequua वो gymnosperm का होता है the root are generally tap root इसमें tap root मिलती है root in some genre है fungal association देखो इसमें क्या होता है कि जो pinus होता है ये भी gymnosperm का example और psychus भी gymnosperm में ही आता है ठीक है जो pinus होता है नहीं उसकी रूट के अंदर fungus रहता है और fungus को mycota family से बिलॉंग करता है fungus तो इसको हम कहते है mycorrhizal root pinus की root में fungus रहता है ठीक है इसको हम कहते है इसकी roots जो होती है my scorrhizal root होती है और psychus की roots में 跟大家 करे ठीक है इसलिए हम उसकी roots को कहते है the cores Lloyd roots समझा गया minus की root को माइको राइजल रूट्स कहेंगे साइकस की रूट को कोरेलोइड रूट्स कहते हैं ठीक है उसके बाद है इस टैम आर अन ब्रांज जो इनकी स्टैम होती है वो अन ब्रांज भी हो सकती है ब्रांज जो होती है वो पाइनस में होती है और अन ब्रांज होती है साइकस में दोन देखो साइकस प्लाइन यह पिन्यट लीफ मतलब उसमें एक टर्मिनल लीफ लेट उतर साइड पे लीव होती है तो इसको पिन्यट लीफ कहते हैं तो यह साइकस में प्रेजेंट होती है देखो जैसे बड़ी लीफ होगी तो लीफ के अंडर साइड पर क्या होते हैं तो यहां से फिर क्या होगा पानी एवैपोरेट होगा अगर यही लीफ ऐसे बन जाए बिल्कुल नीडल की जैसे हो जाए तो सरफेस एरिया होगा नहीं स्टॉमेटा नहीं होंगे एवैपोरेशन कम होगा इसलिए इसकी जो लीफ है वो नीडल में बदल जाती है ठीक है दियर ठीक क्यूटिकल एंड संकन स्टॉमेटा संकन का मतलब होता है डीप मैं आपको यहां पर मैंशन ही कर देती हो संकन का मतलब होता है डीप ठीक है मतलब इसने जो स्टॉमेटा होते हैं वो deeply प्रेजेंट होते हैं to reduce the loss of water इसमें water loss के कारण की water का लोज कम हो देखो जो जीम्नोषपर्म होते हैं यह हेट्रो स्पोरोस होते हैं मतलब इसने दो तरह के स्पोर्स होंगे एक तो haploid, microsporous and megaspors ठीक है? दो तरह के spores produce करेगा हमने उसमें पढ़ा था ना teradophytes में होपकी वो homosporous होता है लेकिन उसमें laginal स्थितम में hitrosporous होते है इसमें क्या होते है? यह haploid मलब इसमें microsporous होगा megasporous होगा the two kinds of sports are produced within sporangia स्पोरेंजिया क्या होता है एक ना ऐसे कौन शेप होती है कौन सा बन जाता है जिसके अंदर स्पोर्स सारे इकठे हो जाते हैं मतलब सारी लीव्स इकठे हो जाएंगी स्पोरेंजिया जो स्पोरेंजिया होगा वो इकठा हो जाएगा स्पोरेंजिया मतलब जिसमें स्पोर्स बना दिए ठीक है यह देखू दे टू काइंड आप स्पोर्स आर प्रोड्यूस विदिन स्पोर एंजिया दैट आर बोन और स्पोरोफिलर्स विच आरेंज स्पाइरली अलॉंग की एक्सिस टू फॉर्म लैक्स और कॉम्पक्ट स्टॉबिली देखू इस तरह से एक मतलब एक सीधा से इसमें एक एक्सिस बन जाता है और इसके साइड पर यह सारी स्पोरंजिया आ जाते हैं तो यह कौन शेप की स्टक्चर बन जाती है जो स्टॉबि इसको हम क्या कहेंगे मेल स्टॉबिली अभी मेल इसको हम फीमेल नहीं कहेंगे क्योंकि इसमें सारे करेक्टर मेल के हैं ठीक है दा माइक्रो स्पोर्ड डैवलप इंटो ए मेल गमीटोफाइड जनरेशन विच इस हाइली रिदूस्पाइड तो कंफाइंड ओंली ए माइक्र स्पोरेंजिया में दा कॉन बीरिंग माइक्रो मेकर स्पॉर पिलस विद ऑविव्यूल सॉटे action और मेगर स्पॉर फिलस होते हैं इसको कहेंगे व्यूल्जिया और सिंध्यों गायं कुए निज और और मिले और में और सेंटी पर विटे में गाने और माइक्रह और स्पोर्स रहें है तो को अधोर डिटेल में स्टडी करेंगे जिम्नो स्वाम्स ओके स्टुडेंट बाई बाई